SWAKMPS में आपका स्वागत है। आज में शामिल होने के लिए धन्यवाद। आशा है कि शुरू करने से पहले आप सभी सुरक्षित तथा अच्छा कर रहे हैं। मैं सभी से अनुरोध करूँगा, कृपया शेयर करें, Comment करें और विशेष रूप से अधिक वीडियो के लिए मेरे चैनल को Subscribe करें तथा बेल आइकॉन दबाएँ, हमारे वीडियो की सूचना प्राप्त करें। कभी भी कोई वीडियो ना छोड़ें। हिंदुस्तानी भाऊ पर बुरी तरह नाराज हुई एकता कपूर, बोली इंटीमेट सीन बुरा मगर रेप सही। एकता कपूर एकता कपूर ने हिंदुस्तानी भाऊ हिंदुस्तानी भाऊ द्वारा लगाए गए आरोपों पर बात की है। Web series XXX, web series thirty को लेकर Social media Social media पर बीते कुछ दिनों से जबरदस्त बवाल देखने को मिल रहा है। इस मामले में मशहूर निर्माता एकता कपूर एकता कपूर पर एफआईआर भी दर्ज हो चुकी है। एकता कपूर के OTT platform Alt Balaji Alt Balaji पर स्ट्रीम कर रहे शो थर्टी अनसेंसर टू में यूट्यूबर और बिग बॉस के कंटेस्टेंट रह चुके हिंदुस्तानी भाऊ हिंदुस्तानी भाऊ ने सेना के अपमान और अश्लीलता फैलाने के आरोप लगाए थे। लीगल नोटिस और एकता की सफाई के बाद भी विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। वहीं हाल ही में एकता ने Social media के जरिए उन्हें मिल रही धमकियों और हिंदुस्तानी भाऊ को लेकर खुलकर बातें की हैं। एकता कपूर ने हिंदुस्तानी भाऊ को करारा जवाब देते हुए कहा है कि उन्हें भारतीय सेना से माफी मांगने में कोई हिचक नहीं है। इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि पहले ही वेब सीरीज में से विवादित हिस्सा हटा दिया गया है। एकता ने ये भी कहा कि वो भारतीय सेना के अधिकारियों की पत्नियों से भी माफी मांगने को तैयार हैं। डीएनए की एक रिपोर्ट की माने तो ये सारी बातें उन्होंने बीते शनिवार शोभा डे, मालिनी अग्रवाल, गुलपनाग और गुरदीप कोहली के साथ बातचीत में कही हैं। वहीं हिंदुस्तानी भाऊ के आरोपों पर नाराजगी जाहिर करते हुए एकता ने कहा, इस व्यक्ति को लगता है कि वो कोई बहुत बड़ा क्रांतिकारी है। सोचा कि वो मुझे और मेरी मां को गालियां देगा और उसके ट्रोल्स भी यह काम करेंगे। हमें रेप की धमकी मिल रही है। अब ये sex या आर्मी से जुड़ा मसला नहीं है, क्योंकि आप एक लड़की का रेप करने के बारे में बात कर रहे हो। मतलब sex तो बहुत बुरा है, लेकिन रेप करने में कोई बुराई नहीं है। बता दें कि इससे पहले एकता ने जारी की गई अपनी सफाई में कहा था कि एक नागरिक और एक संगठन के तौर पर हम भारतीय सेना का बेहद सम्मान करते हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि हमारी देखरेख और सुरक्षा में उनका बेहद अहम योगदान है। अगर किसी मान्यता प्राप्त सैन्य संगठन की तरफ से हमसे माफी मांगने के लिए कहा जाता है, तो हम बिना शर्त माफी मांगने के लिए तैयार हैं। असभ्य तरीके की साइबर बुलिंग और असामाजिक तत्वों द्वारा दिए जा रहे रेप की धमकियों के आगे नहीं झुकने वाले हैं। Thank you for watching the video. Subscribe, like, share and comment for more videos. Stay safe and stay connected.